जानकारी को पुरानी जानकारी से पुरानी सूचना से बनी आदतों को भी संभाल सकते हैं कर्म को सिर्फ तभी तोड़ा जा सकता है जब आपके पास जरूरी उर्जा हो तो इन दो चीजों में अभ्यास निश्चित रूप से मदद करते हैं सबसे बढ़कर अगर आपकी उर्जा एक खास तरह की है तो जो काम कोई 24 घंटे में करता है वो शायद आप 6 घंटे में कर लेंगे या जो आप 24 घंटों में करते हैं वो शायद कोई 3 दिनों में करेगा जो कि हमारे लिए सच्चाई भी है तो समय उर्जा और जानकारी तीनों खास तरीके से मैनेज हो रही है लेकिन खास करके समय अगर हम समय पर अपनी पकड़ बनाना चाहते हैं तो हमें एक साधना की जरूरत होगी जो अलग प्रकृती की हो अगर आप समय पर महारत हासल करना चाहते हैं तो उसके लिए एक बिल्कुल अलग तरह की साधना है मौजूदा साधना से कुछ चीज़ें तो होती हैं लेकिन इनका मुख्योदेश कर्मों की सूचना और उर्जा को सांभालना है अगर कोई समय पर महारत चाहता है तो दूसरे तरीके की जरूरत पड़ेगी अगर हमें उस रास्ते पर चलना हो तो या तो आप में जीवन के कई पहलूओं के बारे में बहुत जादा समझ होनी चाहिए तो ये बहुत ही वैग्यानिक तरीका हो जाएगा और या फिर आपको सुनने के लिए तयार होना होगा अगर आप में दोनों में से कोई भी एक गुण है तो ये संभव है जो पहला तरीका मैंने बताया बहुत जादा समझ वाला वो कम समय में नहीं होगा वो कम समय में हो ही नहीं सकता उसके लिए काफी कुछ चाहिए बहुत कुछ चाहिए लोगों को ये समझने में कई जन्म लग जाते है कि ये वाकई में कैसे होता है कि ये समय क्या है मुझे पता है विज्ञान ने कुछ हद तक समय की व्याख्या की है ये अच्छी बात है कि उन्होंने कुछ कदम उठाए हैं लेकिन वे उस परमसत्य के करीब बिलकुल भी नहीं है कि समय क्या है तो मैं कहूंगा कि इस प्रकार की साधना में अभी सिर्फ वे ही लोग जा सकते हैं जो बस बात मानते हूं अगर मैं उन्हें कहूं कि कुए में कूद जाओ तो वे कूद जाएं कुए में नहीं, ट्यूब वेल में हाँ अगर मैं ट्यूवेल में कूदने को बोलूं तो वे अपना शरीर मोड का ट्यूवेल में घुश जाए तो अगर वे इस तरह के हैं तो हम काल से संबंधित साधना कर सकते हैं आपने कीर्टी मुख के बारे में सुना है हर मंदिर पर कीर्टी मुख की मूर्ती होती है जब शिव ने उन्हें कहा ओ, खुद को खालो वो बोला, मैं भूका हूँ तो शिव बोले, खुद कोई खालो तो उन्होंने खुद कोई खालिया बस उनका चहरा, मूँ और हाथ बचे दे बाकी का हर हिस्सा वो खा गए तो शिव बोले, आप एक तिजस्वी चहरे हैं आप सभी भगवानों से उपर हैं तो हर मंदिर में कीर्थि मुक्का चहरा होता है जिसमें हाथ मू में होते हैं शरीर नहीं होता, क्योंकि वो खा गए थे वो अपना ही शरीर खा गए थे क्योंकि शिव ने कहा था कोई रीजन नहीं, कोई आइडिया नहीं लेकिन वो खा गए और सभी देवताओं से उपर चले गए तो कहने का मतलब है कि वो समय, स्थान और हर चीज से परे चले गए भगवान से उपर होने का मतलब वो इन सभी आयामों से उपर चले गए लेकिन भगवान भी इन में से कुछ सचाईयों के आधीन है लेकिन वो उन सभी से उपर है